नमस्कार, मैं राजीव पांडे, अनुदेशक राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान अलीगंज लखनऊ, व्यवसाय TRADE TURNER, विषय सैद्धांतिक। आज का प्रसंग है स्क्रू थ्रेड को मापना। स्क्रू थ्रेड को मापने के लिए कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट प्रयोग किए जाते हैं, हम उसके बारे में आज बात करेंगे। थ्रेड की माप को चेक करने के लिए उपयोग होने वाले मापक यंत्रों का चयन आवश्यक परिशुद्धता तथा चेक किए जाने वाली थ्रेड पर निर्भर करती है। चेक किए जाने वाले महत्वपूर्ण तत्व जो हैं वो निम्नलिखित हैं। पहला है थ्रेड की पिच। थ्रेड की पिच कौन सी है, थ्रेड में जो एंगल बना है वो एंगल कौन सा है, और प्रभावी व्यास। ये तीन चीज़ें हम विशेषकर चेक करते हैं। विभिन्न मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट के द्वारा हम इनको चेक कर सकते हैं। वो इंस्ट्रूमेंट कौन-कौन से हैं? पहला है स्क्रू पिच गेज, दूसरा है स्क्रू प्लग गेज, तीसरा थ्रेड रिंग गेज, चौथा screw thread caliper gauge, roller type caliper gauge, vernier caliper gauge, vernier caliper के द्वारा हम चेक कर सकते हैं। फिर है रोलर एम स्लिप गेज के द्वारा भी चेक कर सकते हैं, टेपर पैरेलल के द्वारा भी चेक कर सकते हैं, ऑप्टिकल प्रोजेक्टर के द्वारा, टूल मेकर माइक्रोस्कोप के द्वारा, थ्री वायर विधि और स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर के द्वारा भी हम थ्रेड के एलिमेंट्स को चेक कर सकते हैं। हर एक इंस्ट्रूमेंट कुछ विशेष एलिमेंट्स को चेक करता है, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। पहला है screw pitch gauge. Screw pitch gauge जो है बाहरी और भीतरी चूड़ियों को जांचने के लिए प्रयोग किया जाता है। बाहरी भीतरी चूड़ियों को जांचने के लिए प्रयोग किया जाता है। इन्हें भी रेडियस गेज की भांति एक होल्डर में पत्तियों के द्वारा कसा जाता है। स्क्रू पिच गेज क्या है आपको हम दिखाते हैं। ये है स्क्रू पिच गेज, कुछ इस तरह का है जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। यहाँ पे इसमें कई स्टील की पत्तियां देखिए लगी हुई हैं, वैसे ही इस चित्र में भी यहाँ आपको दिखाई देगा जो हाथ में मेरे है, ये स्क्रू पिच गेज है। इसके द्वारा हम किसी नट्स की या बोल्ट की थ्रेड को चेक कर सकते हैं। चेक करने का तरीका क्या है, हम इसको ट्रायल एरर मेथड से लगा लगा के ऐसे करके देखते हैं, जो इसमें बैठ जाता है वो इसकी पिच की चूड़ी होती है। जिन पर जो स्टील की पत्तियां होती हैं उन पे पिच एवं कोण के दांते कटे हैं, तथा प्रत्येक पत्ती पर चूड़ी की पिच या प्रति इंच चूड़ियों की संख्या अंकित होती है कि कौन सी चूड़ी किस साइज़ की है। इस पत्तियों पे यहाँ पे लिखा हुआ है जैसे 1.5 mm, इसी तरह इंच में लिखा होता है कि कितने टीपीआई की है, 14 है, 12 है, 10 है, ये लिखा होता है। यह कोण के अनुसार बनाया जाता है, जैसे 60 डिग्री का है तो 60 डिग्री का अलग होगा, 55 डिग्री का है तो 50 का अलग होगा। तो ये अलग-अलग बनाए जाते हैं, कौन सी थ्रेड हमको चेक करनी है और किस एंगल की चेक करनी है, ये अलग-अलग बनाए जाएंगे। मैट्रिक स्क्रू पिच गेज में 24 पत्तियां होती हैं। मैट्रिक का स्क्रू पिच गेज होगा तो उसमें 24 पत्तियां होंगी। भारतीय मानक संस्थान द्वारा जो चूड़ियां हैं इसके द्वारा 0.25 मिलीमीटर से 6 मिलीमीटर तक की जांच सकते हैं। इससे क्या कर सकते हैं, 0.25 से 6 एम एम तक की जांच सकते हैं। अगर ब्रिटिश में होगा तो उसमें 30 पत्तियां होंगी और 4 टीपीआई थ्रेड से लेके 42 टीपीआई थ्रेड तक हम ना सकते, यानी एक इंच में 4 चूड़ी से लेकर के 42 चूड़ियों तक की संख्या को हम इससे जांच सकते हैं। यह है स्क्रू पिच गेज, जिसके द्वारा कोई नट या बोल्ट्स जो भी हमारे पास है उसकी चूड़ी सही है या कौन सी है जांचने के लिए किया जाए। आपको कोई बोल्ट मिल गया है, आपको ये चेक करना है कि इसमें कौन सी चूड़ी कटी है, नहीं लिखा हुआ है, तो हम स्क्रू पिच गेज की सहायता से ही इसको चेक कर सकते हैं कि इसमें कौन से एंगल की चूड़ी बनी है और कितने एमएम की है। दूसरा जो हमारा गेज है वो है स्क्रू थ्रेड प्लग गेज। ये देखिए थ्रेड आपको चित्र बना हुआ है, थ्रेड प्लग गेज का है। इस गेज का प्रयोग आंतरिक चूड़ी को चेक करने के लिए किया जाता है। भीतरी चूड़ी, किसी जॉब की भीतरी चूड़ी को चेक करने के लिए जाएगा। इसके द्वारा जो चेक क्या किया जाएगा कि जो भी हमने जॉब बनाया है वो टॉलरेंस लिमिट के अंदर है कि नहीं है। इसका प्रयोग प्रोडक्शन में किया जाता है, जहां बहुत ज़्यादा उत्पादन हो वहां पे हमको एक साथ 100 पीस 200 पीस बनना है तो हर एक पीस को चेक करना है या रैंडमली 10 20 20 को चेक करना है। तो कैसे चेक करेंगे, इसको लगा लगा के देखेंगे, अगर थ्रेड सही चल रही है यानी गो वाला हिस्सा जाएगा और नो गो वाला हिस्सा नहीं जाएगा, तो हमको तुरंत चेक करना है। तो तुरंत चेक करने से क्या होगा, हमको profile angle, major diameter, effective व्यास और माइनर डायमीटर इसके द्वारा चेक किया जा सकता है। मीन्स हम अगर गो वाला हम हिस्सा जा रहा है तो उसका प्रोफाइल एंगल सही है, मेजर डायमीटर सही है, इफेक्टिव व्यास भी सही है और माइनर डायमीटर भी सही है। आपका गो वाला जाएगा और नो गो वाला नहीं जाएगा। ये एक ही पे दोनों बने होते हैं, इसे बोलते हैं स्क्रू थ्रेड प्लग गेज। इससे केवल आंतरिक चूड़ी ही चेक कर सकते हैं, बाहरी नहीं कर सकते, केवल आंतरिक चूड़ी इसको चेक कर सकते हैं। जैसे आप इसके अंदर आपकी थ्रेड कटी है तो हमने इसको लगा लगा के देखा कि ये सही है कि नहीं।
फिर आएगा thread ring gauge. Thread ring gauge कुछ देखने में इस तरह का होता है। इसके अंदर थ्रेड कटी है, हमको क्या करना है, इसको लगा के देखना है कि ये उस पर जो हम थ्रेड काट रहे हैं वो सही है कि नहीं है। यह गेज एक्सटर्नल यानी किसी बाहरी के भी, इसके जैसे इस पर एक्सटर्नल थ्रेड चटी कट रही है, हम इसको क्या करते हैं, इसको लगा के देखेंगे इसके अंदर ये चढ़ रहा है कि नहीं है। अगर चढ़ रहा है तो सही है, नहीं चढ़ रहा है तो नट बोल्ट हमारा ख़राब है। यह गेज एक्सटर्नल थ्रेड की शुद्धता चेक करने के लिए क्यों किया जाता है। गो नो गो का गेज का उपयोग थ्रेड की टॉलरेंस लिमिट में है या नहीं इसलिए है। यह दो सेट में प्राप्त होता है, जब भी मिलेगा एक गो मिलेगा, दूसरा नो गो मिलेगा। तो गो वाला हिस्सा आपका जॉब में सही बैठेगा और नो गो वाला नहीं बैठेगा। थ्रेड रिंग गेज क्या करता है, जो थ्रेड बनी होती है उस पर हम गो वाले हिस्से को चढ़ाते हैं, अगर वो चला जाता है तो मीन्स थ्रेड का प्रोफाइल एंगल, एंगल और minor diameter, exact major diameter सब सही है। अगर नहीं सही है तो हमको उसको रिप्लेस करना पड़ेगा पार्ट्स को। तो हम क्या करेंगे, गो नो वाला गो वाला दिखा लगा के देखेंगे कि जा रहा है या नहीं जा रहा है। अगर जाता है तो जॉब सही है। फिर नो गो वाला लगा के देखेंगे कि वो जा रहा है, नहीं जाना चाहिए। अगर चला जाता है तो भी जॉब हमारा ख़राब होगा। तो ये गो और नो गो दो के सेट में प्राप्त होता है। फिर आता है स्क्रू थ्रेड कैलिपर गेज। यह भी किसी जॉब का एक्सटर्नल थ्रेड को ही चेक करने के लिए किया इसके द्वारा भी किसी जॉब की एक्सटर्नल थ्रेड को ही चेक कर सकते हैं। यह गेज उच्च प्रभावी प्रकार का मतलब उससे हाई क्वालिटी का होता है। एक्सटर्नल थ्रेड को चेक करने के लिए रिंग गेज की अपेक्षा अधिक उपयोगी होता है, ये ज़्यादा अच्छा होता है रिंग गेज की अपेक्षा। इसके एनविल पे देखिए दो बने हैं, एक गो है, दूसरा नो गो वाला है। इस पे भी एक गो बना है और एक नो गो, वो दो में मिला था। ये क्या एक ही में गो नो गो, गो वाला हिस्सा जाएगा और नो गो वाला नहीं जाएगा। एनविल पे क्या करते हैं कि हम इसमें थ्रेड का पूरा, पहले वाले में थ्रेड का पूरा आकार बना देते हैं, यानी एकदम सही थ्रेड बनाते हैं। जैसे ही हम उसको लगा के देखेंगे थ्रेड चढ़ने लगेगी। और जो पीछे वाला है उसको क्या करते हैं, कुछ थ्रेड हल्की सी तिरछी कर देते हैं, ट्रंकेट कर देते हैं। तो ट्रंकेट मतलब हल्का सा झुका देते हैं, ख़राब कर देते हैं। तो उससे क्या होगा, हमारा नहीं जाएगा, यानी गो वाला इसमें भी जाएगा और नो गो वाला नहीं जाएगा। इसका प्रयोग भी स्क्रू थ्रेड कैलिपर का जो गेज है, इस प्रयोग भी हम प्रोडक्शन में करते हैं, जहां भारी मात्रा में जॉबों को चेक करना होता है। अब आता है roller type caliper gauge. Roller type caliper gauge भी प्रोडक्शन में प्रयोग किया जाता है। गो रोलर में थ्रेड का पूरा आकार बनेगा। इसमें देखिए गो रोलर है, और ये नो गो रोलर है। इसमें थ्रेड का पूरा आकार बना दिया जाता है और नो गो वाले में थोड़ा ट्रंकेट कर दी जाती है। विशेष thread form, multi start thread, worm shaft thread, screw thread को हम रोलर टाइप कैलिपर गेज से चेक कर सकते हैं। Roller thread type caliper gauge का उपयोग बाहरी स्क्रू थ्रेड को चेक करने के लिए किया जाता है। यह सभी मानक स्टैंडर्ड फॉर्म थ्रेड को चेक करने के लिए निर्मित किया जा सकता है। मीन्स ये भी बाहरी चेक किया जा रहा है, ये भी प्रोडक्शन में ही चेक किया जाएगा। हमको अपनी आवश्यकता कहाँ कहाँ है उस हिसाब से ये गेजों का उपयोग हम करते हैं। तो ये क्या है, रोलर टाइप गेज। इसके बाद बात करेंगे वर्नियर कैलिपर द्वारा। वर्नियर कैलिपर के द्वारा भी हम किसी थ्रेड की माइनर डायमीटर चेक कर सकते हैं। हमको माइनर डायमीटर चेक करना है तो इसे कर सकते हैं। इसके द्वारा किसी एक्सटर्नल थ्रेडेड जॉब का मेजर व माइनर, एक्सटर्नल मतलब बाहरी अगर है हमारे पास, ये जैसे नट है, इसका हम बाहरी व्यास भी, मेजर डायमीटर भी चेक कर सकते हैं वर्नियर से और माइनर भी, क्योंकि बाहरी व्यास के लिए अलग और माइनर के लिए क्या करेंगे हम, जो शार्प वाली एज होती है वो इसके अंदर लगा के चेक कर सकते हैं एक्सटर्नल में। जबकि अगर इंटरनल है, ये इस तरह का इंटरनल थ्रेड है, तो उसका केवल माइनर डायमीटर ही चेक कर सकते हैं। माइनर डायमीटर कैसे चेक करेंगे, वर्नियर की इनर मेजरिंग नीब है ये, इसको हम होल के अंदर रखेंगे और स्लाइड को बढ़ाएंगे, जो भी साइज आएगा वो उसका माइनर डायमीटर होगा। तो वर्नियर कैलिपर के द्वारा हम किसी जॉब की मेजर डायमीटर, बाहरी एक्सटर्नल है तो मेजर और माइनर दोनों चेक कर सकते हैं, जबकि भीतरी वाले में केवल माइनर डायमीटर ही चेक कर सकेंगे। रोलर स्लिप गेज के द्वारा, रोलर स्लिप गेज है, ये देखिए जॉब है जिसका हमारा ये जो है मेजर डायमीटर है, ये माइनर डायमीटर है। इसको हम केवल माइनर डायमीटर चेक कर सकते हैं। रोलर स्लिप गेज के द्वारा किसी जॉब का केवल माइनर डायमीटर चेक किया जा सकता है। थ्रेडेड जॉब है, हमने इसका माइनर डायमीटर चेक करना है। किस तरह चेक करेंगे, इसका साइज हमने क्या किया, इस रोलर के पास से यहाँ पे हल्का सा ग्रीस लगा दिया, ग्रीस लगा के रोलर लगा देते हैं। रोलर के बाद स्लिप गेज लगाते जाते हैं। जब स्लिप गेज लगाते जाएंगे और लास्ट में रोलर लगा देंगे। जो ये रोलर्स की हाइट है और जो स्लिप गेज की हाइट है, टोटल मिलाकर के इसका माइनर डायमीटर हो जाए, यानी स्लिप गेज की ऊंचाई प्लस रोलर, दोनों रोलर की डायमीटर, जितना भी डायमीटर है दोनों को अगर जोड़ देंगे तो वो हमारा माइनर डायमीटर हो जाएगा।
रोलर, ये आपका रोलर है, ये भी रोलर है, इन दोनों का जोड़ के स्लिप गेज की हाइट जोड़ दीजिए तो क्या हो जाएगा आपका माइनर डायमीटर चेक करते हैं। तो रोलर स्लिप गेज के द्वारा हम किसी थ्रेड, भीतरी थ्रेडेड जॉब का माइनर डायमीटर चेक कर सकते हैं। इसके बाद आता है टेपर पैरेलल द्वारा। टेपर पैरेलल द्वारा भी हम किसी जॉब का माइनर डायमीटर चेक कर सकते हैं। इसके द्वारा 200 मिलीमीटर से छोटे थ्रेड के इंटरनल माइनर डायमीटर को चेक करने के लिए प्रयोग किया जाता है। टेपर पैरेलल के बाहर हिस्से देखिए, ये बाहरी हिस्से देखिए, एक इधर है एक हिस्से, दोनों तीखे पच्चर की तरह जो सीधे हो, तीखे होते हैं। इस टेपर पैरेलल को थ्रेड के भीतर के हिस्से में फिट कर देते हैं। किस तरह से? एक को इधर से फिट करेंगे और एक को इधर से फिट करेंगे। जब ये इस तरह से इधर फिट करते हैं तो क्या होता है कि ये दोनों आपस में मैच कर, दोनों सेम फिनिश ग्राइंड फिनिश हैं, दोनों सेम टेपर पे हैं, हमने फिट कर दिया। जब ये फिट हो जाएंगे तो हम माइक्रोमीटर की सहायता से इसको, इसकी रीडिंग चेक कर लेंगे। जो इसकी रीडिंग आएगी वही इसका इंटरनल माइनर डाया होगा, जो थ्रेडेड जॉब है इसका माइनर डायमीटर हो जाएगा। तो हमने क्या किया, दोनों पच्चर एक दाएं से लगाया एक बाएं से लगाया और लगा के माइक्रोमीटर से हमने माइनर डायमीटर से चेक लिया। तो टेपर पैरेलल के द्वारा भी हम इससे माइनर डायमीटर चेक कर पाते हैं। अब आता है ऑप्टिकल प्रोजेक्टर। ऑप्टिकल प्रोजेक्टर बहुत, ये एक इंस्ट्रूमेंट ना होकर ये एक मशीन है। ऑप्टिकल प्रोजेक्टर एक मशीन है। ऑप्टिकल प्रोजेक्टर के द्वारा चूड़ी का फ्लैंक, एंगल वो आकार की माप ली जाती है। क्या करते हैं, फ्लैंक, एंगल और आकार की माप ली जाती है। ऑप्टिकल प्रोजेक्टर एक मशीन है, ये इंस्ट्रूमेंट नहीं है, ये औजार नहीं, ये एक मशीन है जिसमें क्या करते हैं, स्क्रीन प्रोजेक्टर जो है यहाँ पे रखा है, यहाँ पे एक स्क्रीन प्रोजेक्टर लिखा है, इसके पास हम क्या करते हैं, अपना जॉब रख देते हैं। कौन सा, बाहरी चूड़ी का प्रोफाइल चेक करना हो तो स्क्रीन प्रोजेक्टर पर प्रोजेक्ट रख देते हैं। तो क्या कहता है, प्रोजेक्टर क्या है, यहाँ पे उसको प्रोजेक्ट कर देता है। इस इमेज को स्क्रीन प्रोजेक्टर के द्वारा नाप लेते हैं। यहाँ पे जो स्क्रीन प्रोजेक्टर लगा हुआ है, यहाँ पे एंगल लगे होते हैं, हम उसको नाप लेते हैं। थ्रेड का प्रोजेक्ट स्क्रीन पर टेम्पलेट के द्वारा तुलना करके चेक करते हैं। जबकि अगर हमको भीतरी चूड़ी काटनी हो, किसी जॉब की भीतरी थ्रेड काट जॉब की, तो पहले क्या करेंगे, पहले हम क्या करेंगे, एंगल और आकार चेक करने के लिए भीतरी जॉब की चूड़ी को के अंदर हम मोम या डेंटल प्लास्टर लगाएंगे।
जैसे ये आपका थ्रेडेड जॉब है, ये हमको इसका चेक करना है प्रोजेक्टर के द्वारा। तो पहले हम इसके क्या करेंगे, मोम से इसको भर देंगे, मोम या डेंटल प्लास्टर से इसको भरेंगे। भरने के बाद उसको निकाल लेंगे। उसके बाद हम इसको यहाँ पे रखेंगे, फिर प्रोजेक्ट करेंगे। उसके बाद थ्रेड उसका एंगल और फ्लैंक और आकार की माप लेंगे। तो भीतरी के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, डेंटल प्लास्टर या मोम की सहारा लेकर के उसका पहले हम ढांचा बना लेंगे, फिर उसको निकाल करके मशीन पे रखेंगे, तब हम चेक कर सकते हैं। तो ऑप्टिकल प्रोजेक्टर के द्वारा भी हम थ्रेड की फ्लैंक, एंगल और आकार की माप ले सकते हैं। इसके द्वारा हम वर्कशॉप में चेक करना संभव नहीं, ये क्वालिटी कंट्रोल की मशीनें वहाँ रखी रह जाती हैं जहाँ पे हमको एग्जैक्ट चेक करना पड़ता है कि थ्रेड हमारी सही बन रही है या नहीं। ये टूल मेकर माइक्रोस्कोप, ये है टूल मेकर माइक्रोस्कोप। इसका प्रयोग भी क्वालिटी कंट्रोल में ही किया जाता है। वर्कशॉप में इसके द्वारा हम थ्रेड नहीं चेक करते। जो थ्रेड हम बना रहे हैं वो सही बन रही है नहीं बन रही, या जो बनी है वो एग्जैक्ट साइज में बनेगी या नहीं बनेगी, इसकी चेकिंग हम क्वालिटी कंट्रोल वालों से कराते हैं। तो ये क्वालिटी कंट्रोल में ही देखने को मिलेगा, वर्कशॉप में नहीं। टूल मेकर माइक्रोस्कोप का उपयोग जो है पिच के इंस्पेक्शन के लिए किया जाता है कि पिच कितनी सही बनी है, कि जो थ्रेड के एलिमेंट्स बन रहे हैं या बनाए जाएंगे वो सही बन रहे हैं कि नहीं बने। तो इसमें क्या करना पड़ता है कि एक थ्रेड एंडलेस अटैचमेंट लगाया जाता है, उसके द्वारा हम थ्रेड को चेक करते हैं। जैसे ही उसमें चेक करते हैं वैसे ही यहाँ पे भी ये प्रोजेक्टर लगा है, यहाँ पे हम स्क्रीन पे हम उसको देख लेते हैं कि थ्रेड का प्रोफाइल क्या है, थ्रेड का फ्लैंक सही कि नहीं, थ्रेड की एंगल सही कि नहीं है। ये 10 माइक्रोन की शुद्धता में चेक कर सकता है, यह 10 माइक्रोन तक की शुद्धता को चेक कर सकता है। पिच, पिच के कोई भी एलिमेंट्स को चेक करने में यह सक्षम है। तो टूल मेकर जो है माइक्रोस्कोप के द्वारा भी हम आपको थ्रेड के एलिमेंट्स चेक कर सकते हैं। फिर आता है थ्री वायर विधि। तीन तारों की विधि से भी हम माइक्रोमीटर का माइनर डायमीटर चेक करते हैं, इसका माइनर डायमीटर चेक करते हैं। इस माइक्रोमीटर के एनविल में तीन समान तारों के व्यास का प्रयोग किया जाता है। देखिए, एक तार ये है, दूसरा ये है और तीसरा ये है। तीन तार लगे हुए हैं। ये माइक्रोमीटर लगा हुआ है। ये हमारा थ्रेड का पोर्शन है। ये जो है बाहरी थ्रेड है, इसको हम चेक कर रहे हैं, भीतरी थ्रेड बाहरी थ्रेड। तो हमने क्या किया, इसका माइनर डायमीटर चेक करना है या इफेक्टिव व्यास चेक करना है। हमने इसका इफेक्टिव व्यास चेक करना है। इफेक्टिव व्यास कैसे देखेंगे, ये देखिए यहाँ पे तीन तार लगे हैं, माइक्रोमीटर एक साइड में एक, दो साइड में दो लगा दिया।
जो वायर लगे हैं उच्च डिग्री में फिनिश किया जाता है। इसमें जो तार उपयोग किए जाते हैं उसके व्यास चूड़ी के पिच पे निर्भर करते हैं। कौन सी जो पिच की चूड़ी कटी है उसी साइज के हमको तार लेने पड़ते हैं। थ्री वायर विधि के द्वारा इफेक्टिव डायमीटर तथा फ्लैंक के आकार को चेक कर सकते हैं। इफेक्टिव डायमीटर या फ्लैंक के आकार को चेक कर सकते हैं। इसके लिए एक फार्मूला है यहाँ पे, E is equal to M plus P by two cot theta minus D cos theta. ये फार्मूला है जहाँ पे ई है इफेक्टिव डाया, एम है diameter of over the wire. Diameter over the wire हम किससे चेक कर सकते हैं? माइक्रोमीटर के द्वारा। माइक्रोमीटर के द्वारा हम diameter over the wire check कर सकते हैं। इफेक्टिव डायमीटर तो हमको निकालना है। पी जो है पिच ऑफ थ्रेड, पी क्या है? पिच ऑफ थ्रेड है। मैट्रिक के लिए cot theta is equal theta by two is equal to होता है one point seven three two, ये होता है। हमने वैल्यू डायरेक्ट निकाल के दे रखी हुई है, आप उसको देख सकते हैं कि थीटा बाई टू क्या होता है। मैट्रिक में थीटा क्या होगा, साठ डिग्री है, तीस बटे दो तीस डिग्री, तीस डिग्री की वैल्यू इतनी होती है। यहाँ पे कॉसेक तीस डिग्री की वैल्यू दो है। तो ये वैल्यू हम यहाँ पे रखेंगे तो हमारा ई is equal निकल आएगा। क्या होगा? ई निकल जाएगा। सारे हमको मालूम हो गए, एम हमको निकालना है, मालूम हो गया डायमीटर ओवर the wire हम माइक्रोमीटर से नाप लेते हैं, निकल गया। पिच मालूम है, टू कॉस थीटा की वैल्यू हमको मालूम हो गई है। तो ये सब चीज़ें हमारी आसानी से निकल जाएंगी। तो फार्मूला हमने पुट करेंगे और इस तरह से ये हम थ्री वायर विधि से इफेक्टिव डायमीटर निकाल सकते हैं और फ्लैंक के आकार को दिखा सकते हैं। इसके बाद आता है स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर के द्वारा थ्रेड को चेक करना। इस माइक्रोमीटर का प्रयोग चूड़ी के प्रभावी व्यास को मापने के लिए किया जाता है। प्रभावी व्यास को मापने के लिए किया जाएगा। स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर की कार्यप्रणाली या मापन विधि बिल्कुल आउटसाइड माइक्रोमीटर की बात ही होती है। जैसा आउटसाइड माइक्रोमीटर से नापते हैं वैसे ही नापने की विधि है, कोई नई विधि नहीं है। उसी तरह नापेंगे जैसे हम आउटसाइड माइक्रोमीटर से नापते। अंतर मात्र इतना है कि इसके एनविल पर we slot बना होता है, इसके एनविल पर we slot बना। देखिए यहाँ पे एक एनविल है, ये we slot बना होगा और ये स्पेंडल पे चूड़ी के आकार का प्रोफाइल बना होगा। जिस पिच की चूड़ी होगी उस पिच का होगा। यहाँ पे हमको ज़रूरत के हिसाब से ये देखिए मैट्रिक के कई हैं तो हमको दोनों जिस हिसाब से चाहिए होते हैं वो हम बदल करके फिट कर लेंगे इस पर। इसको रिप्लेस करने की सुविधा हमारे पास होती है। तो सुविधा के अनुसार थ्रेड की प्रोफाइल तथा पिच के आकार को हम बदल सकते हैं। ध्यान रखना चाहिए कि एनविल के जब हम इसको चेंज करेंगे तो जीरो सेटिंग अवश्य कर लेनी चाहिए। अगर हम जीरो सेटिंग नहीं करेंगे तो रीडिंग हमेशा ख़राब आएगी। तो ये क्या कर रहे हैं, देखिए हमने यहाँ पे चित्र में दिखा रखा है, चित्र में दिखा रखा है कि कैसे चेक कर रहे हैं हम इसका पिच डायमीटर। स्पेंडल लगा है, इधर एनविल लगा है और बीच में हमने माइक्रोमीटर की सहायता से चेक कर लिया कि हमारा पिच डायमीटर क्या है, किस सिद्धांत पर काम करता है यह स्क्रू पिच माइक्रोमीटर। यह माइक्रोमीटर भी सामान्य माइक्रोमीटर की तरह नट बोल्ट के सिद्धांत पे कार्य करता है। इसमें नट बोल्टर के सिद्धांत पे काम करता है। क्या है कंस्ट्रक्शन, बनावट क्या क्या है यहाँ पे देखिए। बनावट में पहला है फ्रेम। फ्रेम क्या होता है, ये देखिए फ्रेम है, ये ये फ्रेम है। यह प्राय कास्ट स्टील का बनाया जाता है जिस पर एनविल व दूसरे पार्ट्स फिट हैं। इसी पर देखिए सारे एनविल फिट है ये, और बाकी अन्य पार्ट्स जो है इस पर फिट हैं। तो ये क्या है, ये जो है हमारा कास्ट स्टील का बना है और सी या यू के आकार का। अगर ऐसे देखते हैं तो सी, और इसको खड़ा कर देंगे तो यू का आकार होता है। दूसरा है स्पेंडल। स्पेंडल कहाँ पे है, ये देखिए स्पेंडल है। यह क्रोमियम स्टील का बना होता है। इसका अगला सिरा थ्रेड के अनुसार बना होता है। अगला सिरा यहाँ पे देखिए हमने जैसा थ्रेड होगा वैसा होगा, ये दोनों थ्रेड के अनुसार होते हैं। और दूसरे भाग पर चूड़ी बनी होती है। यह थिम्बल के साथ जुड़ा होता है। फिर आता है स्लीव। यह प्राय क्रोमियम स्टील का बना होता है। इस पे जो है बैरल भी कहते हैं। इसके अंदर चूड़ियाँ कटी होती हैं और उसी के साथ जो है पॉइंट फाइव एम की चूड़ी कटी है। ये आपका है यहाँ पे स्लीव और बैरल। फिर आता है एनविल। एनविल कहाँ है, ये है एनविल। यह भी क्रोमियम स्टील का बना है। ये चूड़ी के जैसे तरह की थ्रेड है उसी के आकार का होता है। इसका अगला भाग हमारा आपका फ्रेम में फिट है और आगे का हिस्सा जो है चूड़ी के आकार का होगा। फिर है थिम्बल। थिम्बल कहाँ पे है, ये देखिए यहाँ पे थिम्बल है। यह माइक्रोमीटर के अंतिम सिरे पर होता है जिस पर नलिंग की होती है और दूसरा सिरा बेवल होता है। बेवल सिरा मतलब ये देखिए यहाँ पे यहाँ बेवल किया हुआ है, इसी पे कुछ ग्रेजुएशन की होते हैं, पचास खांचे खाने बने होते हैं, तो बेवल निशान कहते हैं। यह स्पेंडल के साथ जुड़ा है, ये भी स्पेंडल के साथ ही जुड़ा है पूरा। रैचेट स्टॉप, यह माइक्रोमीटर के अंतिम सिरे पे है। हर मनुष्य की शक्ति अलग अलग होती है। माइक्रोमीटर से रीडिंग लेते समय मनुष्य की ताकत के अनुसार कुछ कम या अधिक शक्ति लगा सकता है, इसलिए हम क्या करते हैं, इसके पीछे रैचेट स्टॉप लगा देते हैं। जब हम रैचेट स्टॉप का प्रयोग करेंगे, जब हम किसी को चूड़ी को थ्रेड करेंगे तो ये लास्ट में आवाज़ करेगा चिट चिट की, मीन्स हमको ताकत अब ज़्यादा नहीं लगानी है। अदरवाइज़ हर मनुष्य अपनी ताकत ज़्यादा या कम लगा सकता है। तो हमको थिम्बल को पकड़ के नहीं करना, रैचेट स्टॉप को पकड़ के की रीडिंग लेनी है। फिर है यहाँ पे लॉक नट। रीडिंग लेने के बाद स्पेंडल को लॉक करना बहुत आवश्यक है। अगर हम लॉक नहीं करेंगे तो क्या होगा, ये साइज हमारा गड़बड़ा सकता है। यह भी फ्रेम पर फिट होता है, ये भी फ्रेम फिट है। तो इसलिए लॉकिंग रीडिंग का लॉक नट जो है रीडिंग लेते समय बहुत आवश्यक है कि अगर हम रीडिंग ले रहे हैं तो उसके बाद इसको लॉक कर दें। तो ये है लॉकिंग नट। फिर आता है लीस्ट काउंट। क्या लीस्ट काउंट है? मैट्रिक प्रणाली का अगर हम अगर माइक्रोमीटर इस्तेमाल कर रहे हैं तो मैट्रिक प्रणाली में स्पेंडल पर 0.5 mm की पिच कटी हुई है, इसलिए स्पेंडल को एक पूरा चक्कर तय दूरी तक करने में कितना लगेगा, एक चक्कर आगे बढ़ाएंगे तो 0.5 mm आगे जाएगा या 0.5 mm पीछे जाएगा। तो थिम्बल पर कुल खानों की संख्या कितनी बनी है, 50। तो थिम्बल के 50 भाग बराबर कितना हो गया, 0.5 mm। तो थिम्बल का एक खाने की वैल्यू कितनी हो गई, थिम्बल के एक खाने की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 0.5 बटे फिफ्टी। जब 0.5 बटे फिफ्टी करेंगे तो आपका क्या आएगा, वैल्यू जो आ जाएगी 0.01 mm। ये तरीका है। दूसरा तरीका क्या है, लीस्ट काउंट बराबर पिच बटे थिम्बल पर बने खानों की संख्या। पिच हमारी 0.5 mm की है, थिम्बल पर खाने की संख्या 50 है। इसको करेंगे तो 0.01 mm आएगा। 0.5 है ये बटे 50, 0.5 को हम 50 से भाग करेंगे तो उसकी वैल्यू 0.01 mm आ जाएगी। आज की क्लास में हमने आपको स्क्रू पिच गेज के द्वारा कैसे चेक करते हैं, स्क्रू प्लच गेज के द्वारा कैसे चेक करते हैं, थ्री रिंग गेज के द्वारा कैसे चेक करते हैं, कैलिपर द्वारा कैसे चेक किया जाता है, रोलर कैलिपर के द्वारा कैसे चेक किया जाता है, वर्नियर कैलिपर के द्वारा कैसे चेक किया जाता है, रोलर स्लिप गेज के द्वारा कैसे चेक किया जा सकता है, टेपर रोलर गेज द्वारा कैसे चेक किया, optical projector, tool microscope, three wire विधि और स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर के द्वारा कैसे हम किसी थ्रेड के एलिमेंट्स को चेक कर सकते हैं, उसके बारे में बात की। प्रस्तुत संदर्भ निम्मी की e book for Turner trade से लिया गया है। मेरे द्वारा पढ़ाया गया पाठ आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। नमस्कार।